हुआ था और आई थी मेनका गांधी, तो डी एम साहब थे, डी डी साहब थे, उनके समक्ष जो उन्होंने कहा कि आप लोग ब्लैक राइस की खेती करिए, उससे जो है किसानों की आय दुगनी होगी।
जी।
तो पूर्व डी डी आर के सिंह थे, तो उन्होंने बहुत प्रयास से जो है इसको पीलीभीत से मंगाया था। और चाक आहो नाम से प्रजाति का नाम है चाक आहो। और उसके बाद वहीं से एक किलो बीज जो है हम विभाग से लिए थे पाँच सौ रुपया किलो, और ला करके इसकी नर्सरी डाले थे।
क्या कैसे आम जैसे आम तौर पे जो पानी और फसल खाद बीज जो डाल वो।
हाँ, वही बीज इसमें दवा तो खाद और रासायनिक उर्वरक और रासायनिक कीटनाशी का प्रयोग नहीं किए हैं।
अच्छा।
केवल हम थोड़ा सा गर्मी में बनाए थे बर्मी कंपोस्ट, तो बर्मी कंपोस्ट से ही उसको उत्पादित किए हैं।
जी। क्या कुछ लागत में कमी, मतलब पहले लागत में कमी,
लागत में कमी आई है और अगर यील्ड बढ़िया हो जाएगी तो इसका रेट बढ़िया है, इसलिए फ़ायदेमंद है, दिख रहा है काफ़ी लाभ।
जिस तरह से उत्पादन इसका दिख रहा है, काफ़ी लाभ होगा, तो क्या क्या कहना चाहेंगे किसानों के लिए?
और इसको हम बड़े पैमाने पर हम भी करेंगे और जो साथी बाराती हमारे हैं उनसे कहेंगे कि भाई आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा पैमाने पर इसकी खेती करिए, रोगियों के लिए भी फ़ायदेमंद है और दाम भी इसका अच्छा मिलेगा रेट, तो आप लोगों की आय जो है मतलब कि इसकी ख़रीदारी जो है और धानों की अपेक्षा जो है अच्छे रेट पर और ज़्यादा उत्पादित किया जाए। जो किसान उत्पादन कर रहे हैं उसको अच्छे रेट में जो है करके इसकी वो करें।
यहाँ पर ब्लैक राइस की वैरायटी पहली बार जनपद चंदौली में आकांक्षात्मक ज़िला यानी एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट होने के बाद किसानों में सीड्स का, बीजों का वितरण करके करवाया गया। तो आज उसी की क्रॉप कटिंग के लिए यहाँ पर आए थे और बहुत अच्छी फसल यहाँ पर हुई है ब्लैक राइस की। आ, किसान जो है यहाँ पर उन्होंने जैविक खाद का भी प्रयोग किया है उसमें और बिना किसी कीटनाश कीटनाशी दवाइयों का इस्तेमाल किए बहुत अच्छी फसल हुई है और डेफिनेटली इससे किसानों की आय में काफ़ी वृद्धि होगी। इस बार जितने भी किसानों ने बीज लेकर और इसकी उत्पादकता अपनी देखी है कि काफ़ी अच्छी हुई है, अगले साल इनको बीज के रूप में इस्तेमाल करके और और अधिक किसानों के बीच में इसका प्रचार प्रसार किया जाएगा कि नहीं, तो उसका जो पूरा विश्लेषणात्मक एक चेकअप है वो I R R I Varanasi में होगा। आज सैंपल्स यहाँ से कलेक्ट होके जा रहे हैं।
काला नमक हमने जून महीने में मणिपुर से मंगाया था और काला नमक की विशेषता है ये कि ये जिंक और आयरन इसमें बहुत ज़्यादा है, जो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक है, ये ज़रूरी है जो इसमें उपलब्ध है। दूसरा, ये औषधीय गुणों से परिपूर्ण है। तीसरा, ये डायबिटीज फ्री है, यानी इसमें स्टार्च और कार्बोहाइड्रेट कम है। और इसकी संभावना कृषि के दृष्टिकोण से, आय की दृष्टिकोण से, कि जैसा कि अभी किसानों की आय दो गुना करना दो हज़ार बाईस तक, तो हमारा जो आकलन है, जो जो सामान्य प्रजातियां हैं हमारी धान की, उसका समर्थन मूल्य सत्रह सौ पचास रुपये है प्रति क्विंटल और पैदा।